Speed के लिए। देखिए बच्चों, हमें ये Speed का एक एग्जांपल दिया हुआ है। इसमें क्या दिया है? Two cars, one travelling 15 kilometre per hour faster than other. मतलब जो हमारे पास दो कार्स है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे कार का एक छोटा सा सिंबल बना दे रहा हूँ। देखिए ये एक कार हो गई, ये जा रही है हमारी कार इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस डायरेक्शन में, यहाँ पे कहाँ से? दोनों कार दिल्ली से हैं। लीव फ्रॉम दिल्ली मतलब दिल्ली से निकल चुकी है at same time. Second car जो है हमारी वो इस तरफ जा रही है, ठीक है बच्चों। देखिए ये हमारी सेकेंड कार हो गई, सेकेंड कार हमारी इस तरफ जा रही है। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? Two cars, one travelling 15 kilometre faster than other. मतलब दो कार्स हैं तो उसमें से एक कार है वो 15 किलोमीटर फास्टर चल रही है, किससे? दूसरे से। हमें किसी एक की Speed निकालनी होगी, उससे हम दूसरे की Speed निकाल सकते हैं। तो देखिए they leave from Delhi at same time in opposite direction, opposite direction में जा रही हैं। After 6 hours they are 570 kilometre apart, what is speed of each car. मतलब वो लोग 570 किलोमीटर दूर है 6 आवर्स के बाद। तो हमें फाइंड करनी है Speed, ईच कार की Speed, मतलब दोनों में से एक एक कार की Speed हमें फाइंड करनी है। इसकी भी Speed फाइंड करनी है, इसकी भी फाइंड करनी है। अगर हम इसकी फाइंड कर लेते तो इसकी पता चल जाएगी, इसकी फाइंड करते तो इसकी पता चल जाएगी, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है हमें। तो चलिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलो हम क्या करते हैं, जो स्लो कार है, let the speed of slow car be x, मतलब जो स्लो कार है उसकी Speed है एक्स, और जो फास्टर कार है, देखिए फास्टर कार की Speed क्या होगी फिर, speed of faster car is 15x, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है देखिए, तो ये हो गया 15x, ठीक है बच्चों। तो उसके बाद हम क्या लिखते हैं अब, both the cars travelled in opposite direction, question में दिया हुआ है हमें। तो कितना, 6 आवर्स के लिए उन्होंने ट्रेवल किया है, ठीक है। तो distance travelled by the slow car, मतलब ये जो स्लो कार से डिस्टेंस ट्रेवल्ड है वो कितना होगा 6 घंटे में, वो होगा 6 इंटू एक्स आवर्स, ठीक है, 6 इंटू एक्स किलोमीटर्स, मतलब 6 घंटे में वो इतना किलोमीटर चलेगी, ठीक है। और जो डिस्टेंस ऑफ फास्टर कार है वो कितना होगा, distance travelled by Faster car, faster car, ठीक है, फास्टर कार का जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, वो होगा six into x plus fifteen, क्योंकि ये फिफ्टीन की Speed से है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे ये फिफ्टीन एक्स नहीं होगा, ये होगा एक्स प्लस फिफ्टीन, क्योंकि वो उसकी Speed ज्यादा है, मल्टीप्लाई नहीं होगा, यहाँ पे ऐड हो रहा है ना, फास्टर है तो ऐड होगा, ठीक है, Speed है तो ऐड हो जाएगा वो। यहाँ पे ये हो जाएगा एक्स प्लस फिफ्टीन होता है बच्चों, ठीक है, मैंने आपको फिफ्टीन एक्स बताया था, वो एक्स प्लस फिफ्टीन होता है, देखिए ये होगा इसका। तो ये जो Speed होगी सेकेंड फास्टर कार की Speed होगी एक्स प्लस फिफ्टीन, तो हमने यहाँ पे कर लिया एक्स प्लस फिफ्टीन। तो देखिए टोटल हम कैसे कैलकुलेट करेंगे अब, total distance travelled in six hours is, हमें दिया हुआ है टोटल डिस्टेंस सिक्स आवर में कितना कवर किया उन्होंने, फाइव सेवेंटी। तो देखिए हम क्या करेंगे, हम इसको ऐड कर देंगे, किसको किसको, सिक्स एक्स और प्लस यहाँ पे करेंगे हम क्या करेंगे, plus six into x plus fifteen. Slower car और फास्टर कार की Speed को ऐड करके हम उसका जो सिक्स आवर्स में आ रहा है वो है फाइव सेवेंटी, ये देखिए फाइव सेवेंटी किलोमीटर्स। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं अंदर, six x plus six fifteen six कितना होता है बच्चों, फिफ्टीन सिक्स होता है नाइनटी। तो देखिए ये इस टाइप से हो गया और ये हो जाएगा फाइव सेवेंटी। अब क्या करना है हमें, ये देखिए ये जो सिमिलर टर्म से इसको ऐड कर देंगे, इस टर्म को यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, तो ये ट्वेल्व एक्स प्लस नाइनटी है is equals to five seventy. अब देखिए ट्वेल्व एक्स इसको हमें यहाँ शिफ्ट करना है, प्लस साइन जाके यहाँ पे माइनस हो जाएगी, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा ये twelve x is equals to five seventy minus क्या है नाइनटी। तो देखिए ये हो गया। अब उसके बाद हमें इसको सॉल्व कर लेना है। Twelve x is equals to five seventy minus ninety कितना होता है बच्चों, कैलकुलेट करके देखो आप, ये होता है फोर एटी, ठीक है। अब x की वैल्यू हमें क्या फाइंड करनी है, फोर एट्टी अपॉन ट्वेल्व, क्योंकि यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में है। तो x is equals to कितना होगा, ट्वेल्व फोर जा होता है हमारे पास, तो देखिए यहाँ पे आ जाएगा forty. x is equals to forty आ गया। अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू को हम उसमें पुट कर देंगे। तो पहली, पहली कार जो थी उसकी Speed थी हमारे पास, स्लो कार की Speed is x ली थी हमने, car is x is x, तो इसका मतलब उसकी Speed कितनी होगी, 40 किलोमीटर्स पर आवर। और जो फास्टर कार है, speed of faster car, faster car की Speed क्या होगी हमें पता था, x प्लस 15 था, ठीक है ना। तो देखिए x प्लस 15 क्या हो जाएगा, 40 प्लस 15, इसका मतलब 55 किलोमीटर्स पर आवर। ये हो गई इसकी Speed. तो I hope बच्चों आपको क्लियर हो गया होगा। अब हमने दोनों कार्स की Speed फाइंड कर ली है। देखिए ये फर्स्ट कार की Speed है और ये सेकेंड कार की Speed है। तो चलो बच्चों हमने Speed का भी अब देख लिया है। इसके बाद हम आगे देखेंगे, अगला जो हमारा पॉइंट है वो solving equation on both the side, मतलब दोनों साइड में हमारे पास इक्वेशन ही दिए होंगे, वो हम अगले लेक्चर में देखेंगे।